Good morning students, welcome to Scholars Public School Jaora. Here is Hemant. So हम लोग अभी तक हीट हमारा जो चैप्टर है इसके अंदर हम पढ़ चुके हैं हॉटनेस है, coldness, temperature and its measurement, heat भी पढ़ चुके हैं। और हीट ट्रांसफ़र में हम लोगों ने कल कन्वेक्शन और कंडक्शन दो चीज़ें अच्छे से पढ़ ली थी। आज हम इसके फर्दर हमारा जो चैप्टर है उसे पढ़ेंगे। सो, शुरू करते हैं। सो, अभी तक हम बहुत कुछ जान चुके हैं बच्चों। सो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा और आप कोशिश ये करें कि इन जो हम जो टॉपिक्स पढ़ रहे हैं इन्हें आप घर पर भी एक बार अच्छे से देखें, ताकि आपको अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में डाउट भेज सकते हैं, या आप जो आपको जिस नंबर से व्हाट्सएप आ रहा है ये लिंक, आप उसी नंबर पर अपना जो डाउट है उसे आप भेज सकते हैं। ठीक है, मैंने आपको कल बताया था, ये होमवर्क था आपका, जो कि आप आई होप आपने समझा होगा। ठीक है, सो हम कल एक और अच्छी बात देख रहे थे हम, ब्रीज़। अब देखिए शुरू करते हैं। सो हम पेन चालू कर लिया मैंने। सो यहाँ देखेंगे हम कि ब्रीज़ क्या होता है। अब breeze, so the formation of sea breeze and land breeze are result of convection current. अब देखिए कल कन्वेक्शन करंट हमने पढ़ा था, ये देखिए इसमें क्या था कि जो, जो हीटेड हो गई था हमारा वाटर, वो किस में चेंज हो गया था, वेपर में चेंज हो गया था। अब वेपर में चेंज होने के बाद क्या हुआ था कि जो हमारा वेपर, जैसे वेपर क्या हो जाता है, हल्का हो जाता है, लाइटर हो जाता है। अब हल्की चीज़ ऊपर उठ जाती है तो नीचे ठंडी चीज़ आ जाएगी। सो ऐसे ही अब ये round and round continue process चलती है। सो इसे हमने क्या बोल दिया था, कन्वेक्शन करंट। अब देखिए ये कहाँ हमें मिलता है, sea breeze के अंदर। कहाँ मिलता है, sea breeze and land breeze. आपको बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूँ। मान लीजिए मुंबई है। सो मुंबई अगर आप देखिए कि ये एक मुंबई, ये एक सिटी हो गई, इधर सिटी हो गई, लैंड जिसे बोल सकते हैं, और इधर हो गया सी। ठीक है, अब देखिए सनलाइट पड़ी। अब पहले हम बात करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर पड़ी सनलाइट। अब देखिए इस जगह सनलाइट पड़ी, सो यहाँ पर जो वाटर वेपर है वो क्या हो गया, यहाँ पर जो वाटर है वो किसमें कन्वर्ट हो गया, वाटर वेपर में। सो ऐसी कंडीशन में क्या हुआ कि नीचे हो गया ठंडा और ऊपर क्या हो गया, गर्म। रेदर देन इधर जो कंडीशन है, आप एक बात अच्छे से आपने जानी होगी कि जो हमारी धरती है वो धीरे से गर्म होती है, बहुत धीरे धीरे गर्म होती है, बट पानी जो है वो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। सो आप देखिए, मान लीजिए यहाँ आप ज़्यादा गर्म हो गया है और इस एरिया में ठंडा है, तो क्या होगा आपको पता है, हीट क्या करेगी, ट्रैवल करती है। आपको ये बात समझ में आई कि जब समुद्र के अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, सो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि वो जो हीट है वो किधर ट्रांसफ़र होने लग जाएगी, किधर आ जाएगी? लैंड पर। सो, इसी को हम क्या बोलेंगे? Land breeze. ठीक है, देखिए cool breeze blows from sea to land in day time. क्या हो जाएगा? डे टाइम में देखा आपने कि ये जो नीचे है, ये जो हवा, ये किधर चली जाएगी? इधर चली जाएगी। So sea to land in day time. अब land breeze क्या होती है कि रात के टाइम जो हमारी लैंड है वो ज़्यादा ठंडी हो जाएगी और जो सी है वो थोड़ा कम ठंडा हो जाएगा। सो, ऐसी कंडीशन में cool breeze blows from land to sea in night time. Night time के टाइम पे हवा कैसी चलने लग जाएगी? लैंड से सी की तरफ। और दिन में क्या होता है? दिन में सी टू लैंड चलती। आपको ये बात थोड़ी अच्छे से ज़्यादा समझना। देखिए यहाँ पर ये to receive a cooler sea breeze the window of houses in coastal area are made of facing sea. देखिए ये क्या हुआ, कूल एयर जो हुई वो क्या होगी, किधर की तरफ आ जाएगी? देखिए सन की तरफ से किधर जा रही है, मैंने आपको बताया था ये। तो ये जो वार्म एयर है वो क्या हो जाएगी, ऊपर उठ जाएगी। ठीक है, तो sea breeze during the day the land of coastal area heat faster than water in the sea. मैंने बताया आपको कि धरती जो है हमारी वो जल्दी गर्म हो जाएगी as compare to water. So the air over the land become hotter and rises up. So जो लैंड के ऊपर जो एयर है वो क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। सो, ऐसी कंडीशन में the cooler air from the sea rushes toward the land to fill the space. So अब जो हमारे सी में जो ठंड ठंडी एयर है वो क्या करेगी, किधर की तरफ आ जाएगी, लैंड की तरफ। सो, ठंडी हवा लैंड सी से किधर की तरफ जा रही है, लैंड की तरफ। सो, इसी पूरी प्रोसेस को हमने क्या नाम दे दिया, sea breeze. अब इसी के बाद देखिए अगला हमारे पास है land breeze. सो इसका उल्टा हो जाएगा। उल्टा कैसे कि नाइट के टाइम पे the land loses heat faster than the water. Water से ज़्यादा जल्दी ठंडी होगी लैंड। सो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि air over the water become hotter and rises up. So अब वाटर में क्या हो जाएगा, जो एयर होगी वो हल्की हो जाएगी और वो ऊपर की तरफ उठ जाएगी। So the cooler air from the land moves towards the sea to fill the space. क्या हो जाएगा, तो जो वहाँ पर जो गर्म हवा बन, जो ठंडी हवा बनी वो धरती जो लैंड की जो ठंडी हवा वो किधर जाएगी, सी की तरफ। सो ऐसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, land breeze. आप ये पूरा डायग्राम अच्छे से देखिए कि ये पूरी ए प्रोसेस में हमें land breeze समझाई गई, सॉरी sea breeze समझाई गई, और बी प्रोसेस में हमें क्या समझाया गया, land breeze. ठीक है, अब इसके बाद ही हमारे साथ में एक और आ गया Radiation. अब ये Radiation क्या होता है कि हम लोगों ने पहले देखा था कन्वेक्शन जिसके सॉरी कंडक्शन जिसके अंदर सॉलिड के अंदर हीट का ट्रांसफ़र हो रहा था, कन्वेक्शन के अंदर लिक्विड के अंदर हीट का ट्रांसफ़र हो रहा था। और अब अगर मान लीजिए कोई मीडियम ही नहीं चाहिए, कोई मान लीजिए एयर में ही अगर कोई हीट का ट्रांसफ़र हो रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे? Radiation. ठीक है। So the process by which heat is transferred from the sun to earth is called radiation. अब देखिए सन और अर्थ के बीच में ना तो पानी है, ना कोई वो जुड़े हुए हैं किसी एक, मान लीजिए किसी वायर से, वो किस चीज़ से जुड़े हुए हैं? वो ओनली ऑन एक स्पेस है। और वो सन से जो रेडी जो एनर्जी है वो कहाँ तक आ रही है? अर्थ तक। तो उसे हम क्या बोलेंगे? Radiation. In case of heat transfer to radiation no medium is required. देखिए मैंने बताया था आपको कि पहली प्रोसेस में हमको सॉलिड की नीड थी, सेकंड प्रोसेस में हमको फ्लूइड की नीड थी, थर्ड में हमें किसी मीडियम की नीड नहीं है। All the hot object radiate heat energy. क्या करते हैं? हीट एनर्जी को रेडिएट करते हैं। तो hot object radiate heat energy in all direction. So इनका ऐसा नहीं है कि वो किसी एक डायरेक्शन में ही अपनी पूरी हीट को ट्रांसफ़र करें, वो ऑल डायरेक्शन में, जैसे सन, रूम हीटर या फायर प्लेस जो आपके घर में सिगड़ी जिसे बोलते हैं। सो, इसको अच्छे से Radiation की जो प्रोसेस है उसे आप समझने के लिए देखो, when heat energy falls out on any object, किसी भी ऑब्जेक्ट पे हीट एनर्जी, सो क्या होगा आप देखिए ये एक वो एक सरफेस है। अब मान लीजिए यहाँ से हीट एनर्जी आई, सो पहली कंडीशन क्या होगी कि कुछ हीट एब्जॉर्ब हो जाएगी। क्या हो जाएगी? कुछ हीट एब्जॉर्ब, जिसको हम बोल सकते हैं या उसने अपने अंदर पूरी तरीके से हीट को ले लिया, और कुछ हीट क्या कर जाएगी? रिफ्लेक्ट कर जाएगी। क्या हो जाएगा? कुछ हीट अपनी जगह से रिफ्लेक्ट कर जाएगी और the rest of heats are transmitted through the object. So अब क्या होगा कि जो बची हुई हीट है, जैसे कुछ एब्जॉर्ब हो गई, कुछ रिफ्लेक्ट हो गई, जो बची हुई हीट है वो क्या होगा? Transmit through the object. So आगे पढ़ते हैं। So do you know what happen when object is observed heat? So when object, अब देखिए अब किसी ऑब्जेक्ट ने हीट ऑब्जर्व करी तो क्या हो जाएगा? सो, उसका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपने धूप में बाइक रखी, सो बाइक ऑटोमेटिकली जब धूप में रखने से वो इसका जो टेम्परेचर है वो क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा। अब ऑब्जेक्ट एक्सपांड्स भी हो सकता है। एक्सपांड कैसे? कि उसके एरिया भी बढ़ सकता है। बहुत सारी बार आपने अलग-अलग थिंग्स होती है जो कि अपना हीट में आने से अपना एक्सपांशन कर लेती है। थर्ड, the object में change its physical state. Physical state कैसे? कि जो हमारी बर्फ़ है वो किसमें चेंज हो जाएगी? वाटर में। और वाटर किसमें चेंज हो जाएगा? वेपर में। तो only because of radiation. So आज के लिए इतना ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया है आप लोग बच्चों के लिए। कल हम थर्मोफ्लास्क से सुने आगे पढ़ेंगे, ठीक है बेटा। तो तब तक के लिए गॉड ब्लेस you all, और आप पढ़ते रहिए इन्हें अच्छे से। Thank you so much.